एक बार एक वेक्ति मचली पगड़ने की जो बांस होता है, बंसी होती है, फिशिंग रॉड होती है, वो लेकर एक स्टोर में जाता है, और बोलता है के लिए मुझे चारा चाहिए, तो जो चारा होता है, वो क्या होता है, वो एक तरह के छोटे-छोटे कीडे होते हैं, जो पांच packet खरीद के ले जाता है तो उस दुकान वाले का जो assistant होता है वो बोलता है कि आपने इसको colorful वर्म्स दिखाए लेकिन जहां तक मुझे पता है कि मचलियों को तो color समझ में नहीं आता है तो दुकान दर बोलता है कि मेरे customers मचलिया नहीं है मैं बेच रहा हूं किसको जिसको मचली पकड़ना है और जिसको मचली पकड़ना है उसको colorful चारा देखके बहुत खुशी होती है और वो लेके जाता है तो इसका business lesson यह है कि आपको अपने business में confused नहीं होना है कि आपका असली customer कौन है you have to be very careful about defining who your customer is so that is the one minute business lesson for today